पाद पाद स्वागत है आप सभी लोगों का स्पोर्ट्स नेस्ट के इस वीडियो में मैं हूँ आपके साथ आपकी अपनी श्रद्धा पाने IPL साल 2023 का मुकाबला नमबर 33 खेला जाएगा CSK बनाम KKR के बीच में कुलकता के इदिन गार्डन में CSK की बात करें तो KKR का थोड़ा से डाउन फॉल चोल रहा है KKR पिछले दो मुकाबले हार करा रही है हार की हैट्रिक से एक टीम बचना चाहेगी महीं जीत की हैट्रिक एक टीम लगाना चाहेगी CSK विनिंग टीम है के KKR जो है लूजिंग टीम है लेकिन जीत के इरादे से दोनों ही टीम इदिन गार्डन में उतरेंगी थोड़ा सा फायदा यहाँ पे कॉलकता का होगा क्योंकि उनका होम ग्राउंड है और यहाँ पे कॉलकता की आंकडे ठीक ठाक है आंद्रे रसल यहाँ पे बहतर करते हैं यहाँ पे आपके निती शुराना बहुत जादा बहतर करता है इस मैदान में तो देखते है क्या कुछ होता है पट फिलाल इस वीडियो में आपको बताते है कि इडिन गार्डन की जो पिच है वो कैसी हो क्या आप सबी को पता इडिन गार्डन की जो पिच है वो बल्ले बाजो के लिए अनुकूर रहती है यहाँ पे रोई शर्मा को बहुत मज़ा आता है खेलने में विराठ कूली को बहुत मज़ा आते है क्योंकि लंबे-लंबे-लंबे-लंबे चखके आपको इस मैदान में दे यानि T20 में ये बेटर पिच रही है इस बल्ले बाजी सतह पर 180 से नीचे के स्कोर का बचाप करना बेहत मुश्किल साबित हो सकता है यानि 180 का स्कोर यहाँ पे एक एवरेज स्कोर एक कॉंपिटिटिव टोटल माना जाता है आकड़े यहां दूसरे नंबर पर बल्ले बाज बाजी करने को चुनने की सोच को साख तोर पर दिखाते हैं यहां इडन गार्डन स्टेडियम में खेले गए 80 IPL मैचों में से चेज करने वाली टीम 47 टाइम चैनी 47 बार जीत दर्ज की है जबकि 33 टाइम पहले बल्ले बाजी करने वाली टीम ने जीत हासिल की है तो देखा आपने यहां पर टॉस एहम घुमिका निभाएगा टॉस जीत के आपको बोलिंग लेना यहां पर एक सही फैसला रहेगा चेज हर को यहां पर करना चाहेगा बेटिंग अनुकूल यह बेटिंग फ्रिंगली यहां की पिचा इडन गार्डन हम बेटिंग परड़ाइस भी ब पिच से जादा मदद मिलगी के क्यार को या सीएसके को जरूर हमें कमेंट्स के जरूर बताईएगा फिलाल इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया